Gaya में अंग्रेजों के जमाने की बिल्डिंग गिरा दी जाएगी। अठारह सौ बहत्तर में बनाई गई संवाद सदन की बिल्डिंग अब कुछ दिन में ही गिरा दी जाएगी, यानी आने वाले दिनों में अब संवाद सदन का इतिहास मिट जाएगा। संवाद सदन गिराने को लेकर जिला प्रशासन ने पूरी तैयारी भी कर ली है। संवाद सदन को तोड़ने और जमीन को समतल बनाने के लिए नगर निगम को पहले ही आदेश भेजा जा चुका है। साथ ही संवाद सदन में लगी गाड़ियों को दूसरी जगह शिफ्ट करने के लिए आबकारी विभाग को आदेश दिया जा चुका है। संवाद सदन गिराए जाने के बाद अब यहां पितृपक्ष के दौरान तीर्थयात्री नहीं ठहर सकेंगे, लेकिन संवाद सदन टूट जाने के बाद इसकी जमीन पर तीर्थयात्रियों की गाड़ी पार्किंग होगी। दरअसल संवाद सदन की बिल्डिंग पूरी तरह से जर्जर हो चुकी है। पहले यहां तीर्थयात्रियों को ठहराया जा ठहराया जाता था। जिला प्रशासन की माने तो संवाद सदन की इस जमीन पर तीर्थयात्रियों के लिए पार्क का भी निर्माण कराया जाएगा।
केवल जगह में बना है, काफी जर्जर हो गया है, उसको ध्वस्त करने के लिए हमने आदेश दिया है। नया भवन यात्री निवास के नाम पर वहां पर निर्माण होगा।
सर, पितृपक्ष में यात्रियों के लिए जो सुविधा दी जाएगी और
वो टेंट सिटी बनेगा, जैसे पिछली बार बना दो हज़ार के पास टेंट सिटी बनेगा। शौचालय, पेयजल हर जगह जगह पर रहेगा, पानशाला रहेगा, लोगों को ठहरने की व्यवस्था विभिन्न आवासन स्थलों पर रहेगा और साफ सफाई का भी मुकम्मल व्यवस्था रहेगा, लाइट का व्यवस्था ठीक कराया जा रहा है, इसमें हर व्यवस्था मध्यान्ह पार्किंग की व्यवस्था भी बिल्कुल अच्छी संख्या में जगह जगह चिन्हित किया गया है।
पार्किंग की व्यवस्था,
अगस्त पंद्रह के बाद उसको समतल करना और वहाँ पर जो चीज़ें कमी है उसको ठीक करने का भी काम।
सर यात्री शेड का भी व्यवस्था की जाएगी।
टेंट सिटी जो है दो हज़ार लोगों के लिए रहेगा।
ठीक।
भवन केवल।
सासाराम नगर निगम में नगर आयुक्त और मेयर के बीच बीते कई दिनों से चल रहे विवाद ने अब एक नया मोड़ ले लिया है। वहीं मेयर के लगे होल्डिंग में अंकित स्लोगन शहर को लूटने नहीं देंगे पर भी राजनीति जारी है। शहर के विकास कार्यों से चिंतित एवं नगर निगम में हो रहे मनमानी को लेकर उप मेयर सहित कई वार्ड पार्षद अब नगर आयुक्त के समर्थन में खड़े दिखाई दे रहे हैं। उप मेयर सहित कई वार्ड पार्षदों द्वारा एक प्रेस वार्ता का आयोजन किया गया, जहां उप मेयर सहित अन्य वार्ड पार्षदों ने मेयर काजल कुमारी के क्रियाकलापों को लेकर कई सवाल खड़े किए।
क्षेत्र के अंतर्गत जो प्रमुख समस्याएं हैं जिनमें कार्य कराया जाना है, सफाई व्यवस्था हो गई, नल जल की आपूर्ति हो गई, इसके अलावा स्ट्रीट लाइट की व्यवस्था और अतिक्रमण सम, की समस्या इत्यादि समस्याएं प्रत्येक क्षेत्र में काम कराया जा रहा है। सफाई का अभी वर्तमान में टेंडर किया गया है जो कि सत्ताईस तारीख को खुलेगा। उसमें पूर्व में कुछ तरह की समस्याएं आई थी जिसमें बोर्ड की बैठक में निर्णय नहीं हो सका था कि किस तरह से सफाई कार्य को कराया जाए, जिस कारण से जो पूर्व एजेंसी थी उसको ही एक्सटेंशन देना पड़ा। और वर्तमान में पाँच जून को बोर्ड की बैठक में निर्णय हुआ, उसकी जैसे ही प्रोसीडिंग हमको प्राप्त हुई उसके बाद से टेंडर करा दिया गया है। नई एजेंसी आते ही हमको पूरी उम्मीद है कि बहुत अच्छे से हम लोग सफाई व्यवस्था को सुदृढ़ कर पाएंगे। आप लोग जानते हैं कि हिस्टोरिकली समस्या रही है, पिछले दो साल से लगातार सासाराम अंतिम पायदान पर रहा है, लेकिन पूरी उम्मीद है कि नई एजेंसी के बाद हम लोग जो कार्य करेंगे उसके बाद आप लोगों को एक बदले हुए सासाराम की तस्वीर नजर आएगी। नल जल योजना के संबंध में मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि बुडको का जो कार्य है उसमें पूरा लगातार मॉनिटरिंग की जा रही है। जल्द से जल्द उसमें जो चालीस वार्ड्स हैं उसमें पूरा कार्य को करा लिया जाएगा और पानी की आपूर्ति बहाल की जाएगी। जो ग्रामीण क्षेत्र है, नवविस्तारित क्षेत्र जो पंचायत का शहर में शामिल हुआ है, उसमें हस्तांतरण की कार्रवाई की जा रही है। बहुत ही जल्द हस्तांतरण की कार्रवाई पूरी करते हुए जो पी आर डी डिपार्टमेंट से नगर निगम को हस्तांतरण हो जाएगा। उसके पश्चात जो भी योजनाएं जो क्रियान्वित नहीं है या कार्य जिसमें अभी नहीं किया जा रहा है उस पर रिपेयर मेंटेनेंस का जो भी कार्य कराना होगा उसको कराने के बाद उन सभी योजनाओं को भी क्रिया फंक्शनल कर दिया जाएगा। क्षेत्र।